नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे सभी प्रकार के PAIN-KILLERS के बारे में और एक ही वीडियो के अंदर हम सभी PAIN-KILLERS को कवर करेंगे और जानेंगे उसके बारे में डिटेल में कि PAIN-KILLERS के बेसिक यूज वगैरह क्या होते हैं, उनके DOSE क्या है, एग्जाम्पल्स वगैरह सीखेंगे, SIDE EFFECTS क्या हो सकती है एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के भी डिटेल में स्टडी करेंगे आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे समझे कि आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं PAIN-KILLERS के बारे में। तो PAIN-KILLERS जो है वो ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम एनाल्जेसिक कहते हैं और ये दवाइयों के पास दो तरह की प्रॉपर्टीज रहती है कि एक एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी भी रहती है और एनाल्जेसिक प्रॉपर्टी रहती है, जिसके कारण ये मेडिसिन क्या करती है, दर्द भी कम करती है और सूजन भी कम करती है। और स्पेशली ये non steroidal anti inflammatory drugs की कैटेगरी के अंदर सबसे ज़्यादा जो है वो इंक्लूड होते हैं। तो उनके यूज़ हम देखें तो सबसे पहले जो सभी तरह के जो दर्द होते हैं बॉडी के अंदर उनको ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है कि यहाँ पे जो आप डायग्राम में देख रहे हैं कि चाहे आपको गर्दन के पास दर्द हो रहा है, बैक पेन हो रही है आपको, शोल्डर में पेन हो रहा है, स्पाइनल में आपको पेन हो रहा है, तो सभी तरह के दर्द को ये ठीक करती है। उसी तरह से जो सभी तरह के हेडेक होते हैं, सिर दर्द वगैरह जो होते हैं, उनमें भी ये यूज़ की जाती है। जैसे कि किसी को माइग्रेन का प्रॉब्लम है, क्लस्टर टाइप का हेडेक होता है और टेंशन टाइप का हेडेक होता है या फिर साइनस टाइप का होता है, तो सभी को ठीक करने में ये मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की जा सकती हैं। आर्थराइटिस की जो हम कंडीशन कहते हैं या फिर ऑस्टियो आर्थराइटिस की, जिसके अंदर मेनली जॉइंट जो है वो हमारे प्रभावित होते हैं, वहाँ पे सूजन आ जाती है और उसके कारण हमें दर्द होता है, तो ये कंडीशंस को भी ठीक करने के लिए हम यूज़ करते हैं। फिर जो टूथ पेन होता है, दांत में दर्द होता है, फिर मसल्स के अंदर जो दर्द होता है, मसल्स पेन करते हैं जो हम कहते हैं कि जो मांसपेशियों में जो खिंचाव होती है और उसके कारण जो दर्द होता है उसको भी ये दवाइयाँ ठीक करती है। हील पेन मतलब कि जो एडी में दर्द होता है तो वहाँ पे भी काफ़ी यूज़फुल साबित होती है कि जहाँ पे दर्द और सूजन को कम करके काफ़ी रिलीफ देती है हमें। फिर जो सूजन आ जाती है पैरों में उसके लिए भी हम उसको यूज़ कर सकते हैं। फिर जो मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान, जो मेंस्ट्रुअल पीरियड के दौरान जो दर्द होता है तो उसमें भी ये दवाइयाँ यूज़ की जा सकती है पीरियड्स के दौरान होने वाले पेन को कम करने के लिए। एंकाइलोजिंग जो स्पॉन्डिलाइटिस की जो कंडीशन है कि स्पेशली हेल्दी स्पाइन के कंपेयर में आप यहाँ पे डायग्राम में देखोगे तो बाम्बू स्पाइन की एक कंडीशन प्रोड्यूस होती है, तो उसको ठीक करने के लिए भी ये दवाइयाँ जो है वो यूज़ की जाती है। और आखिर में हम देखें तो जो इन्फ्लेमेशन हो जाता है जॉइंट के अंदर और उसके कारण जो दर्द होता है तो उसको भी ठीक करता है ये दवाइयाँ। तो उसके हम अलग अलग एग्जाम्पल्स देखते हैं, कौन से अलग अलग ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल है पेन किलर में। तो सबसे पहला ऑप्शन अवेलेबल है वो है पैरासीटामोल। तो पैरासीटामोल क्या है, तो एक non steroidal anti inflammatory drug के साथ साथ ये एनाल्जेसिक एंड एंटीपायरेटिक एक्शन है उसके पास। तो उसके कारण क्या करता है कि ये बुखार में तो यूज़ होती ही है, पर साथ ही साथ दर्द को भी ये दवाई जो है वो कम करती है। तो उसके 650 मिलीग्राम, 500 मिलीग्राम के टैबलेट्स भी अवेलेबल है और उसका आईवी फ्लूइड भी अवेलेबल होता है कि जब भी आप उसको यूज़ करते हैं डायरेक्टली आईवी में भी ये पेशेंट को जो है वो लगाई जा सकती है। डोज की हम बात करें तो 0.5 से लेकर 1 ग्राम जितना होता है और ये डोज जो है वो दिन में तीन बार जो है वो पेशेंट रिसीव कर सकते हैं। पर ध्यान ये रखना है कि मैक्सिमम डोज जो है वो चार ग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, because लंबे समय तक हायर डोज लेने से आपके लीवर के ऊपर असर हो सकती है, किडनीज के ऊपर असर हो सकती है और पेट में अल्सर वगैरह भी हो सकता है। दूसरा पॉपुलर पेन किलर का ऑप्शन हम देखें तो वो है आइबुप्रोफेन है कि जिसके 400 मिलीग्राम के टैबलेट अवेलेबल होती है खासकर, और ये टैबलेट जो है दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार भी पेशेंट जो है वो ले सकते हैं। तीसरा ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो वो है एसिक्लोफेनेक का, कि यहाँ पे हम उसके टैबलेट्स देख रहे हैं 100 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में। तो इसका डोज ये रहता है कि 100 मिलीग्राम दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो ली जा सकती है। फिर उसके इंजेक्शन का भी ऑप्शन रहता है, सेम डोज में इंजेक्शन भी पेशेंट को लगाया जा सकता है। पर ये इंजेक्शन स्पेशली उसके डायरेक्शन आपको अच्छे से रीड करनी चाहिए कि यहाँ पे जो लिखा है कि ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलर यूज़ के लिए है, तो प्रॉपर ध्यान रखना होता है और लेबल अच्छे से रीड करना होता है। चौथा एक पॉपुलर पेन किलर हम देखें तो वो है डाइक्लोफेनेक। तो डाइक्लोफेनेक का यहाँ पे एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख रहे हैं डाइक्लोरान करके, तो 50 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ये टैबलेट अवेलेबल है। तो ये टैबलेट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकते हैं। इसी का इंजेक्शन का भी ऑप्शन अवेलेबल है कि डायनापार करके जो एक फेमस इंजेक्शन है, आपको सभी को पता होगा, इसका डिटेल वीडियो भी PHARMAROCKS के चैनल पे अवेलेबल है। तो 75 एम जी पर एम एल के हिसाब से ये इंजेक्शन अवेलेबल होता है और ये एक इंजेक्शन पर डे के हिसाब से लगाया जाता है, अलग अलग रूट से लगाया जा सकता है कि आईवी बोलस से भी लगाया जा सकता है, आईवी इन्फ्यूज़न से लगाया सक, जा सकता है और मसल्स में भी उसको जो है वो लगाया जा सकता है। पांचवा ऑप्शन हमारे पास बनता है वो है एस्पिरिन का, कि जिसका डोज रहता है तीन से लेकर पाँच ग्राम जितना रहता है पर डे के हिसाब से, और ये और स्पेशली 325 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ की टैबलेट यूज़ की जाती है कि जब भी आपको उसको पेन किलर के तौर पे यूज़ करना है तो 325 mg के टैबलेट्स मार्केट में अवेलेबल हैं।
नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो नेप्रोक्सिन का है, तो उसका 250 mg में टैबलेट अवेलेबल होता है, 500 mg में भी अवेलेबल होता है। और उसका DOSE की हम बात करें तो 250 mg दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार जो वो पेशेंट ले सकता है। अगर आपको सिर्फ एक ही बार लेनी है तो उसका दूसरा ऑप्शन अवेलेबल है सस्टेन रिलीज टैबलेट का, कि ये जो 750 मिलीग्राम के जो सस्टेन रिलीज टैबलेट होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार लेना होता है, कि जो सभी तरह के पेन को कम करता है और माइग्रेन में भी ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव साबित होता है। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है पायरोक्सिकेम का है। तो पायरोक्सिकेम का एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं डोलोनेक्स डीटी करके, कि जिसका DOSE रहता है 20 मिलीग्राम दिन में एक ही बार लेना होता है। तो समझो कि ये डीटी टैबलेट आप लेते हैं, डिस्पर्सिबल टैबलेट, मतलब कि पानी के ग्लास के अंदर पानी लेना होता है और फिर ये टैबलेट को आपको अंदर डालनी होती है, अच्छे से वो टैबलेट उन पानी में डिजोल्व हो जाए तो वो सॉल्यूशन जो है वो आपको पीना होता है। फिर इसी का इंजेक्शन का भी ऑप्शन मिल जाता है कि 40 mg रहता है 2 ml के अंदर, मतलब कि एक ml समझो कि पेशेंट को लगाया जाता है तो उसके अंदर 20 मिलीग्राम जितनी ड्रग रहती है। तो ये इंजेक्शन जो है वो स्पेशली इंट्रामस्कुलरली ही लगाया जाता है। आठवां ऑप्शन बनता है वो है मेलॉक्सिकेम का, कि जिसके 15 मिलीग्राम के टैबलेट जो वो मार्केट में अवेलेबल होती है और इसका DOSE रहता है 7.5 से लेकर 15 मिलीग्राम दिन में एक बार जो वो पेशेंट ले सकते हैं। नाइन्थ ऑप्शन है वो है टेलॉक्सिकेम का, कि जो 20 मिलीग्राम के टैबलेट्स मार्केट में अवेलेबल होती है और उसका DOSE रहता है 20 मिलीग्राम दिन में एक ही बार, मतलब कि ये जो टैबलेट है वो सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार जो है वो यूज़ की जाती है। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है इटोरिकॉक्सिब का। तो इसके दो तरीके के टैबलेट अवेलेबल होते हैं, 60 मिलीग्राम और 120 मिलीग्राम। और DOSE की हम बात करें तो रेंज में है 60 से लेकर 120 मिलीग्राम पर डे जितना उसका DOSE रहता है, मतलब कि एक ही बार आपको इतना DOSE लेना होता है। तो मान लो ये 60 mg के आप टैबलेट ले रहे हैं तो वो दिन में एक या फिर दिन में दो बार ले सकते हैं, पर कोई 120 mg के टैबलेट यूज़ कर रहा है तो वो टैबलेट सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार जो है वो लेनी होती है। नेक्स्ट है ऑप्शन वो है पैरेकॉक्सिब का रहता है, तो जिसका इंजेक्शन जो है वो खासकर मार्केट में अवेलेबल है। तो यहाँ पे एक फाइजर का एक फेमस मार्केटेड फॉर्मुलेशन हम यहाँ पे देख सकते हैं और डायनास्टेट करके, तो वो मसल्स में भी लगाया जा सकता है, वेन में भी लगाया जा सकता है, I am and I V दोनों तरीके से ये इंजेक्शन लगता है। और मैक्सिमम 80 मिलीग्राम जितना DOSE जो वो पेशेंट रिसीव करते हैं पूरे दिन में। पर ध्यान ये रखना है कि डिवाइडेड DOSE में देना होता है कि 40 mg एक बार और 40 mg दूसरी बार, और दो DOSE के बीच में एटलीस्ट 8 या 10 घंटे का टाइम इंटरवल रखना यहाँ पे जरूरी बनता है।
नेक्स्ट है वो है सेलेकॉक्सिब। तो सेलेकॉक्सिब का हम DOSE देखें तो 100 से लेकर 200 मिलीग्राम बीडी रहता है, मतलब कि दिन में दो बार पेशेंट जो है वो 200 मिलीग्राम के टैबलेट यूज़ कर सकता है और लोअर DOSE में आपको यूज़ करनी है तो ये जो टैबलेट या फिर उसके जो 100 हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स आते हैं वो सिर्फ और सिर्फ दिन में एक ही बार जो है वो यूज़ करें। नेक्स्ट एक्शन है वो है कीटोरोलेक का ऑप्शन है। तो कीटोरोल के डीटी टैबलेट भी आते हैं, डिस्पर्सिबल टैबलेट की, जैसे अभी मैंने आपको डोलोनेक्स का समझाया उसी तरह से ये टैबलेट्स आती है। और उसका जो DOSE की हम बात करें तो 10 से लेकर 20 मिलीग्राम जितना DOSE पेशेंट हर 6 घंटे पे ले सकते हैं और मैक्सिमम पर डे का जो DOSE है वो 90 mg से ज़्यादा जो है वो नहीं होना चाहिए। तो इसके इंजेक्शन का भी ऑप्शन अवेलेबल रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी उसके टैबलेट भी बनाते हैं एज वेल एज उसके इंजेक्शंस भी डिज़ाइन करती है। तो कीटोरॉल का यहाँ पे इंजेक्शन है कि जिसके अंदर 30 मिलीग्राम जितनी मेडिकेशन है, एक एम एल के जो ये इंजेक्शन रहता है उसके अंदर 30 एम जी जितनी ड्रग रहती है। तो ये जो आप एम्प्यूल देख रहे हो उसके अंदर 30 मिलीग्राम जितना ड्रग रहता है, तो ये खास आपको अच्छे से याद रखना है। और ये जो इंजेक्शन है वो स्पेशली आप यहाँ पे देखो तो इंट्रामस्कुलर आईवी दोनों तरीके से लगता है, पर जब आईवी में लगाया जाता है तो प्रॉपर डाइल्यूशन करना जो है वो जरूरी बनता है। नेक्स्ट ऑप्शन हम बनता है वो है हमारे पास, वो है इटोडोलेक का 400 मिलीग्राम के टैबलेट्स अवेलेबल होती है और ये टैबलेट जो है दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकते हैं। फिर कीटोप्रोफेन का भी यहाँ पे एक ऑप्शन बनता है। तो कीटोप्रोफेन हमेशा खासकर कॉम्बिनेशन में आता है थायोकोल्चिकोसाइड के साथ, और ये स्पेशली हम देखें तो जो मांसपेशियों में खिंचाव हो जाते हैं और उसके कारण जो दर्द होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ की जाती है, जिसका DOSE रहता है 50 से लेकर 100 मिलीग्राम दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार के हिसाब से ले सकते हैं। सिक्सटीन वाला जो नेक्स्ट ऑप्शन अवेलेबल है हमारे पास वो है फ्लूरबीप्रोफेन के जो टैबलेट्स आते हैं 100 मिलीग्राम के, तो इसके DOSE की हम बात करें तो 50 मिलीग्राम दिन में दो या फिर तीन बार उसका जो है वो DOSE रहता है। तो इसके जेल भी अवेलेबल होती है, पेन रिलीफ जेल के तौर पे 5% की ये जेल अवेलेबल है। ब्रूज जेल करके यहाँ पे आप उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि जो दिन में दो या तीन बार जहाँ पे दर्द हो रहा है वहाँ पे लगा सकते हैं। फिर उसके आई ड्रॉप्स भी अवेलेबल है कि जो आप ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट या फिर जो आई स्पेशलिस्ट होते हैं उनके एडवाइस के अकॉर्डिंग टू ये आई ड्रॉप्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। फिर नेक्स्ट ऑप्शन हम देखें तो वो है मेफेनेमिक एसिड का ऑप्शन है PAIN-KILLERS के अंदर कि जिसका DOSE है 250 से लेकर 500 मिलीग्राम दिन में तीन बार। तो ये समझो कि 500 मिलीग्राम के टैबलेट को यूज़ करता है तो दिन में दो बार जो है वो ले सकता है, फिर दिन में तीन बार भी ले सकता है, पर हाई DOSE में लेने की ज़रूरत नहीं रहती। खासकर आप एक बार भी ये टैबलेट लेते हैं तो भी आपको पूरा दिन जो है वो दर्द में से जो है वो राहत मिलती है।
फिर नेक्स्ट ऑप्शन है निमोसिलाइड का। तो ये ऑप्शन तभी यूज़ किया जाता है कि जब आगे के जितने भी PAIN-KILLERS ट्राई कर रहे हैं फिर भी आपको ठीक नहीं हो रहा, तो फिर ये ऑप्शन यूज़ किया जाता है, because उसके SIDE EFFECTS वगैरह काफ़ी ज़्यादा होते हैं और इसकी एक वार्निंग भी रहती है कि आपका लीवर ख़राब कर सकती है, फिर पेट में अल्सर वगैरह ये मेडिकेशन करवा सकती है। तो DOSE 100 मिलीग्राम दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जो है वो यूज़ कर सकते हैं, पर प्रॉपर ध्यान रखना है कि ये मेडिकेशन 7 या 10 दिन से ज़्यादा आपको यूज़ नहीं करनी होती। उसी तरह से एक और मेडिकेशन ऐसी है कि जिसके SIDE EFFECTS बहुत ज़्यादा है PAIN-KILLERS के अंदर, वो है नाबूमोटेन के जो टैबलेट्स आते हैं। तो उसका ये दो मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख सकते हैं, नबू फ्लेम करके है और दूसरी नीलाइटिस करके है कि जिसका DOSE रहता है 500 सौ एम जी दिन में एक ही बार लेना है। पर इसकी भी काफ़ी ज़्यादा साइड इफेक्ट है, जैसे हमने बात की निमेसुलाइड की है, ऐसे ये भी बहुत सारे SIDE EFFECTS करता है। फिर ये एक काफ़ी अच्छा और कॉम्बिनेशन बनता है आपके लिए PAIN-KILLERS के अंदर कि पैरासीटामोल भी आ जाता है और प्रोपाई फिनाजोन का ऑप्शन रहता है और कैफीन का एक ऑप्शन रहता है। और ये मेडिकेशन के हम DOSE की बात करें तो 300 ले से लेकर 600 मिलीग्राम दिन में 3 बार जो वो पेशेंट ले सकते हैं। पर उसका कॉम्बिनेशन आप देखोगे तो अच्छे से आपको पता चलेगा कि इसके अंदर पैरासीटामोल 300 मिलीग्राम आती है, प्रोपाइफिनाजोन जो है वो 150 मिलीग्राम रहता है और कैफीन रहता है 50 मिलीग्राम जितना। कि जिसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो जगत फार्मा जो है उसके मैन्युफैक्चर है। फिर सेरिडोन भी यहाँ पे ऑप्शन है कि जिसके अंदर भी प्रोपाइफिनाजोन ही एक सॉल्ट कंटेंट रहता है। नेक्स्ट ऑप्शन अवेलेबल है PAIN-KILLERS के अंदर, वो है नेफोडोल के जो टैबलेट्स आता है कि जिसके अंदर निफोपाम करके मेन जो है वो सॉल्ट कंटेंट है। तो निफोपाम उसके अंदर रहता है 30 मिलीग्राम जितना और कॉम्बिनेशन में पैरासीटामोल 325 जितना रहता है। और DOSE की हम बात करें निफोपाम का तो 30 से लेकर 60 मिलीग्राम दिन में दो या फिर दिन में 3 बार जो वो पेशेंट ले सकते हैं। इसी के इंजेक्शन का भी ऑप्शन अवेलेबल है कि निफोपाम का यहाँ पे इंजेक्शन देख रहे हैं कि 20 एम जी 2 एम एल के अंदर, मतलब कि समझे कि 1 एम एल जितना समझे कि पेशेंट को लगाया जाता है तो उसके अंदर 10 मिलीग्राम जितनी ड्रग रहती है और ये इंट्रामस्कुलरली ही सिर्फ यूज़ किया जाता है। और हर 6 घंटे पे 20 मिलीग्राम जितना DOSE जो वो पेशेंट रिसीव कर सकता है। नेक्स्ट ऑप्शन है वो है उसके जो आई ड्रॉप्स आते हैं निपाफेनेक के, तो ये भी एक दर्द निवारक के तौर पे यूज़ किया जाए। समझे कि आंखों में दर्द हो रहा है तो उस वक्त निपाफेनेक के जो आई ड्रॉप्स जो वो यूज़ किए जाए, स्पेशली जो आइज़ में कोई सर्जरी होती है उसके बाद समझे कि दर्द हो रही है, सूजन वगैरह हो रही है, तो उसको कम करने के लिए आई ड्रॉप्स प्रिस्क्राइब किया जाता है कि जिसका DOSE बनता है 1 से लेकर 2 ग्राम, एक या 2 ड्रॉप ही आपको डालने होते हैं, ग्राम में नहीं, 1 या 2 ड्रॉप ही आपको डालने होते हैं और वो दिन में 3 या फिर दिन में 2 बार जो वो पेशेंट यूज़ कर सकते हैं।
फिर नेक्स्ट ऑप्शन है वो है इंडोमेथासिन का। पर ये ऑप्शन तभी यूज़ किया जाता है कि आगे के जो 23 ऑप्शंस काम नहीं कर रहे तो उसी वक्त ये यूज़ किया जाए because उसके कारण जो हार्ट अटैक का रिस्क जो है सबसे ज़्यादा बढ़ सकता है। और उसका DOSE रहता है 25 से लेकर 50 मिलीग्राम दिन में दो या फिर दिन में तीन बार पेशेंट यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं उनके SIDE EFFECTS तो सबसे पहले साइड इफेक्ट होती है वो स्किन के ऊपर रैशेस बन सकते हैं। तो ये खास ध्यान रखना है कि अगर किसी को एलर्जी है non steroidal anti inflammatory drugs की तो इसको यूज़ ना करें। ब्लड प्रेशर इंक्रीज करवा सकते हैं, इसलिए हार्ट पेशेंट में यूज़ ना करें। एसिड का प्रोडक्शन जो है वो आपके शरीर में बढ़ा सकती है, तो ये खास आपको ध्यान रखना है। उसको उसके दूसरे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट हम देखें तो सीने में जलन जैसा हो सकता है, हार्ट बर्न, स्टमक पेन हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन, गैस, वॉजिया, वॉमिटिंग और डायरिया जैसे साइड इफेक्ट ये जो कर सकती है। WARNINGS की हम बात करें तो किसी को एलर्जी है ये दवाइयों की तो उसको यूज़ ना करें। सेकंड, लीवर के पेशेंट है या फिर फैटी लीवर का पेशेंट है वो भी यूज़ ना करें। और समझो कि आपका लीवर हेल्दी है तो भी लंबे समय तक उसको यूज़ नहीं करनी चाहिए, because ये मेडिकेशन लॉन्ग समय तक लेने से हेपेटिक डिसीजेज हो सकते हैं, आपके लीवर के ऊपर असर कर सकती है, तो ये ध्यान रखना है। जो किडनीज के पेशेंट है उनको भी यूज़ नहीं करनी है, पेप्टिक अल्सर में भी यूज़ नहीं करना है उसको। उसी तरह से जो हार्ट डिसीज़ के जो पेशेंट है उनके लिए भी यूज़ नहीं करनी है। और समझो कि बच्चों में यूज़ करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ पैरासीटामोल या फिर आइबुप्रोफेन ही बच्चों में यूज़ करें। सिमिलरली पैरासीटामोल सिर्फ और सिर्फ यूज़ की जाती है प्रेगनेंसी के अंदर। तो वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और हमें सपोर्ट करें। और मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.